अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे ख्वाजा मिठाई। ये मिठाई बहुत ही मज़ेदार लगती है और ये जो है बनाने में बड़ी आसान है। इसे जो है हमने बहुत ही कलरफुल बनाया है, तो ये ऐसी बहुत ही अच्छी दिखाई देती है। तो इंशाअल्लाह रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो इसे बनाने के लिए हमने लिया है दो कप मैदा, इसमें डाल दिया दो चुटकी बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून नमक डाल दिया, थ्री टेबल स्पून डाल दिया मेल्टेड घी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैदे पर जो है घी को अच्छे से मसल लेंगे। इसके बाद हम इसके जो है चार हिस्से कर देंगे। इसे डिवाइड करना है हमें, क्योंकि इसे हम जो है जो है अलग-अलग कलर से गूंदना है। तो हमने इस तरह से चार हिस्सों में इसे डिवाइड कर दिया है। अब जो है एक हिस्से को हम जो है पानी से गूंद लेंगे और इसके बाद जो है इसकी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए एक एक लोई जितना हमने हिस्से अलग कर लिए हैं और इसे साइड में रख देंगे। अब इस जो है हिस्से में हम डालेंगे येलो फूड कलर। तो हम जो है तीन फूड कलर का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहे तो ज़्यादा का भी कर सकते हैं या तो फिर आप बिना फूड कलर के भी इसे बना सकते हैं। ये ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, लेकिन आप जो है कलरफुल बनाएंगे तो दिखने में भी बहुत ही अच्छे दिखाई देंगे। तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर इसे ट्राई करें। ये मिठाई बहुत ही फेमस मिठाई है, आप इसे जो है आठ दिन तक भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो इसे जो है हम अच्छे से सारे जो है लोइयों को हमने गूंद लिया है। इस तरह से हमने चार कलर बना लिए। यहाँ हमने लिया है मेल्टेड घी, इसमें डाल दिया हमने कॉर्नफ्लोर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक साटा बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद हम जो है एक एक करके रोटियां बेलेंगे और सारी रोटियों को जो है हम साटा लगाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए सारी रोटियां हमने बेल ली है। अब सबसे पहले हम वाइट रोटी रखेंगे, इस पे अच्छे से साटा लगा देंगे, बिल्कुल अच्छे से फैलाकर साटे को लगा लेना है। इसके बाद जो है हम एक एक करके बाकी रोटियां रखते जाएंगे और इसके बाद ऊपर की रोटी पे भी हमें साटा लगा लेना है। इसके बाद जो है हम इसका रोल तैयार करेंगे। तो बस दबाते हुए इसे अच्छे से इसका रोल तैयार करेंगे और इसे थोड़ा हम पतला कर लेंगे। इसके बाद जो है इसके लोइयाँ काटेंगे। और अगर आप खाजा की साइज़ थोड़ी कम रखना चाहते हैं तो इस रोल को जो है आप थोड़ा लंबा और पतला कर दें और इसके बाद जो है इसे कट कर दें। तो ये जो है आपके छोटे-छोटे से खाजा बनकर तैयार होंगे। मैंने जो है इस साइज़ के कट किए हैं। अब इसे क्या करेंगे, हाथों की मदद से प्रेस कर लेंगे और इस तरह से इसे शेप दे देंगे। तो अगर आप शेप नहीं देना चाहते तो बिना शेप दिए भी आप इसे बना सकते हैं। ये तो मैंने ऐसे ही इसे शेप दे दिया है। ये दिखने में बहुत ही अच्छे दिखाई देते हैं। तो इस तरह से सारे जो है खाजा बनाकर हमने तैयार कर लिए हैं। अब जो है ऑयल को हमने बहुत ही कम गरम किया है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। और इसके बाद जो है इसे फ्राई कर लेंगे। तो इसे फ्राई करने के लिए तकरीबन हमें पंद्रह से बीस मिनट लगने वाले हैं। उस टाइम तक इसे फ्राई करना है बिल्कुल लो फ्लेम पर। यहाँ हम बना लेंगे चाशनी। चाशनी बनाने के लिए हमने एक कप चीनी दी है और डेढ़ कप पानी दिया है। इसमें डाल देंगे थोड़ा केसर और इसमें डाल देंगे इलायची। फ्लेवर के लिए डाला है हमने, आप चाहे तो ना डालें। अब हम क्या करेंगे, चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। तो चाशनी बिल्कुल चिपचिपी हमने बनाई है।
और इसे एक तार की या दो तार की नहीं बनानी है। और देखिए हमारे खाजा बनकर तैयार है। इसे पूरे हमने पंद्रह से बीस मिनट पकाया है लो फ्लेम पर, ताकि ये बहुत ही खस्ता बने। और अगर इसे आप हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे और इसका पूरा कलर भी चेंज हो जाएगा। तो हमें इसका कलर बरकरार रखना है, इसलिए जो है इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएं। इसके बाद चाशनी में डुबो कर इसे निकाल लेंगे और ये हमारे खाजा बनकर रेडी है। आप इसे जो है फ़ौरन भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन आप इसे एक से दो घंटे के बाद सर्व करेंगे तो ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो इंशाअल्लाह रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप भी बनाएं, खाएं, खुश रहें। अल्लाह।